India Legal presents Courts Roundup.
नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ पूजा कविया गोमा। कोर्ट्स राउंडअप में आप सभी का स्वागत है। इस बुलेटिन में अगले आधे घंटे हम आपको कोर्ट से जुड़ी तमाम छोटी बड़ी खबरों से रूबरू करवाएँगे। कोर्ट की कार्यवाही और Supreme Court से लेकर high court और लोअर कोर्ट तक के फैसलों को आपके सामने रखेंगे। आगे बढ़ने से पहले डाल लेते हैं एक नजर हेडलाइंस पर। एमनेस्टी इंटरनेशनल इंडिया के पूर्व प्रमुख आकार पटेल को नहीं मिली राहत, FCRA उल्लंघन पर चलेगा मुकदमा, लुकआउट नोटिस वापस लेने वाले आदेश पर रोक। कांग्रेस नेता हार्दिक पटेल लड़ सकेंगे गुजरात चुनाव, Supreme Court ने दो साल की सजा पर लगाई रोक, याचिका पर फैसला आने तक सजा पर रोक। दिल्ली सरकार के अधिकारियों की ट्रांसफर-पोस्टिंग अधिकार मांग मामले में केंद्र सरकार को 10 दिनों में करना होगा हलफनामा दाखिल। Supreme Court GNCTD संशोधन अधिनियम 2021 पर दिए निर्देश। अमेरिकी जज के साथ संवैधानिक कानून वार्तालाप श्रृंखला वेबिनार में CJI रमन्ना ने लिया हिस्सा, कहा न्यायाधीश राजनीति से नहीं बल्कि संविधान द्वारा निर्देशित होते हैं। रिटायरमेंट के बाद पब्लिक लाइफ में रहने की जताई इच्छा।
India Legal presents Courts Roundup.
Patidar आंदोलन हिंसा मामले में हार्दिक पटेल को Supreme Court से बड़ी राहत मिली है। Supreme Court ने हिंसा के मामले में हार्दिक पटेल को दोषी ठहराए जाने के फैसले पर रोक लगा दी है। पटेल ने चुनाव लड़ने के लिए दोषी ठहराए जाने के फैसले पर रोक लगाए जाने की मांग की थी। दरअसल हार्दिक पटेल ने गुजरात high court के फैसले के खिलाफ याचिका दायर कर सजा को निलंबित करने की मांग की थी ताकि वो 2019 का लोकसभा चुनाव लड़ सके। हार्दिक पटेल को 2019 लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य करार दिया गया था।
गुजरात के पाटीदार आंदोलन के दौरान हुई हिंसा मामले में आरोपी कांग्रेस नेता हार्दिक पटेल को Supreme Court से राहत मिली है। मामले पर Supreme Court में सुनवाई हुई। सजा के खिलाफ लगी हार्दिक की याचिका पर फैसला आने तक Supreme Court ने सजा पर रोक लगा दी है। जज जस्टिस एस ए नजीर और जज जस्टिस विक्रम नाथ की बेंच ने कहा कि ये high court द्वारा सजा पर रोक लगाए जाने के लिए एक उपयुक्त मामला होता है। सीनियर एडवोकेट मनिंदर सिंह ने मामले की सुनवाई की शुरुआत में अभिवेदन दिया कि हार्दिक पटेल को चुनाव लड़ने की अनुमति नहीं देना अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के उनके अधिकार का उल्लंघन है। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि सजा के लिए बुनियादी मानदंड निर्धारित है। उन्होंने कहा, आपराधिक कानून में किसी मानक दिशा निर्देश के बारे में ये नहीं कहा जा सकता कि कौन सा सही है। आप इसे तय कर सकते हैं। इसके बाद बेंच ने आदेश पारित करते हुए कहा, तथ्यों और परिस्थितियों पर गौर करने के बाद हमारा मानना है कि ये high court द्वारा सजा पर रोक लगाए जाने का एक उचित मामला होता है। सजा पर तब तक रोक लगाई जाती है जब तक कि अपीलों पर तदनुसार फैसला नहीं लिया जाता है। पाटीदार आंदोलन के दौरान हुई हिंसा के मामले में हार्दिक पटेल को गुजरात high court ने दोषी माना था और भारतीय कानून के मुताबिक कोई भी दोषी व्यक्ति तब तक चुनाव नहीं लड़ सकता जब तक उसके दोषी साबित होने पर रोक न लग जाए। इसके बाद हार्दिक ने Supreme Court का दरवाजा खटखटाया था और 2019 के लोकसभा चुनावों का हवाला देकर जल्द से जल्द सुनवाई करने की अपील की थी, लेकिन Supreme Court ने उनकी याचिका पर जल्द सुनवाई करने से इनकार कर दिया था और हार्दिक लोकसभा चुनाव नहीं लड़ पाए थे। हार्दिक पटेल अब गुजरात में होने जा रहे विधानसभा चुनाव में उतरना चाहते हैं, इसलिए Supreme Court के फैसले से उन्हें बड़ी राहत मिली है। 2015 के विसनगर दंगा मामले में दो साल की सजा पाने वाले हार्दिक फिलहाल जमानत पर हैं, लेकिन गुजरात high court ने उनकी जमानत पर शर्त लगा रखी है, जिसे वो हटाने की मांग कर रहे हैं। इसके अलावा याचिका में दंगे में दोषी होने के चलते चुनाव लड़ने के अयोग्य हैं। वो कोर्ट से दंगा मामले में अपना दोष स्थगित कराना चाहते हैं, जिससे वो चुनाव लड़ सके। Bureau report, APN.
वहीं सीबीआई को एमनेस्टी इंटरनेशनल इंडिया और उसके पूर्व प्रमुख आकार पटेल के खिलाफ विदेशी चंदा विनियमन कानून यानी FCRA के उल्लंघन के मामले में मुकदमा चलाने की मंजूरी दे दी है। इस मामले में अदालत के सामने जरूरी पत्र भी जमा कर दिया गया है। सीबीआई की तरफ से सीबीआई की स्पेशल कोर्ट को बताया गया कि आकार के खिलाफ मुकदमा चलाने के लिए गृह मंत्रालय से मंजूरी मिल गई है। दिल्ली की स्पेशल सीबीआई कोर्ट ने पटेल के खिलाफ जारी लुकआउट सर्कुलर को तुरंत वापस लेने के लिए एसीएमएम द्वारा दिए गए आदेश पर रोक लगाई है।
ये रोक इस मामले में दाखिल याचिका के निस्तारण तक जारी रहेगी। दरअसल सीबीआई ने पिछले साल दिसंबर में आकार पटेल के खिलाफ FCRA के नियमों के उल्लंघन को लेकर आरोप पत्र दायर किया था, लेकिन इस मामले में जाँच शुरू नहीं हो सकी थी क्योंकि सरकार की ओर से इसकी मंजूरी नहीं मिली थी। लेकिन अब जब सरकार ने इस मामले में मंजूरी दे दी है तो सीबीआई आकार पटेल के खिलाफ मुकदमे की कार्रवाई शुरू करेगी। सीबीआई ने FCRA की धारा 40 के अनिवार्य खंड के कारण अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार संगठन पर मुकदमा चलाने के लिए सरकार की मंजूरी मांगी थी। आरोप पत्र दाखिल करने के बाद एजेंसी ने एमनेस्टी इंटरनेशनल इंडिया के अध्यक्ष पटेल के खिलाफ लुकआउट सर्कुलर जारी किया था, जिसके तहत उन्हें बेंगलुरु हवाई अड्डे पर अमेरिका रवाना होने से पहले रोक दिया गया था। वहाँ विभिन्न विश्वविद्यालयों में व्याख्यान देने जा रहे थे। इस मामले में राउज एवेन्यू कोर्ट ने बेहद कड़ी टिप्पणी की थी। कोर्ट ने सीबीआई से कहा था कि वो पटेल के खिलाफ जारी लुकआउट सर्कुलर नोटिस को वापस ले, लेकिन सीबीआई ने इस आदेश में संशोधन की मांग को लेकर कोर्ट का रुख किया था। कोर्ट ने अपने पिछले आदेश पर स्टे लगा दिया था, जिसमें कहा गया था कि सीबीआई के निदेशक को पटेल से लिखित में माफी मांगनी होगी। कोर्ट ने आकार पटेल से कहा था कि वो अदालत की अनुमति के बाद ही देश से बाहर जाएँ। दिल्ली सरकार के अधिकारियों के ट्रांसफर-पोस्टिंग अधिकार मांग मामले में केंद्र सरकार को 10 दिनों में हलफनामा दाखिल करना होगा। Supreme Court GNCTD संशोधन अधिनियम 2021 पर निर्देश दिए हैं। Supreme Court इस मामले पर अगली सुनवाई अब 27 अप्रैल को करेगा। केंद्र की तरफ से सॉलिसिटर जनरल ने कहा कि मामला 2021 में GNCTD एक्ट में हुए संशोधन से भी जुड़ा है, इसलिए GNCTD के इन दोनों मामलों पर एक साथ सुनवाई हो। दोनों मामलों को एक साथ ही सुना जाना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि इस मामले को संविधान पीठ को भेज दिया जाए। दिल्ली सरकार की ओर से पेश वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि दिल्ली सरकार कामकाज नहीं कर पा रही है। दिल्ली सरकार विभागों में ट्रांसफर नहीं कर सकती, सरकार आखिर काम कैसे चलेगी। सिंघवी ने कहा कि जब प्रशासित किए जा रहे व्यक्ति को ट्रांसफर नहीं किया जा सकता तो सरकार की क्या क्षमता होगी। इसके अलावा उन्होंने सेवा मामले में अधिकारों के मुद्दे पर अलग से सुने जाने का आग्रह कोर्ट से भी किया है। Supreme Court ने भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान पुणे और एफटीआईआई को निर्देश दिया कि वो कलर ब्लाइंडनेस से पीड़ित लोगों को फिल्म मेकिंग और एडिटिंग से जुड़े सभी कोर्स करने के लिए अनुमति प्रदान करे। दरअसल शीर्ष अदालत ने कहा कि संस्थान में प्रवेश पाने की कोशिश कर रहे कलर ब्लाइंडनेस से पीड़ित किसी व्यक्ति के साथ कोई भेदभाव नहीं दिखाया जाना चाहिए। Supreme Court ने कहा, फिल्म निर्माण और संपादन कला का एक रूप है, अपने आप में एक संस्थान है।
शीर्ष अदालत ने कहा, ऐसे मामलों में ज़्यादा समावेशी और प्रगतिशील दृष्टिकोण अपनाया जाना चाहिए। Supreme Court ने आगे ये भी कहा कि अन्य फ़िल्म और टेलीविज़न संस्थानों को भी कलर ब्लाइंड छात्रों के लिए अपने दरवाजे खोलने चाहिए। भारतीय फ़िल्म और टेलीविज़न संस्थान पुणे शहर में स्थित है। ये संस्थान भारत सरकार के सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के अंतर्गत एक स्वशासी संस्था है। साल 1960 में पुणे के प्रभात स्टूडियो परिसर में हुई थी इसकी स्थापना, जिसके बाद एफटीआईआई पुणे में एक्टिंग, डायरेक्शन, डायलॉग और screen play writing, music composing, film making और एडिटिंग से जुड़े कोर्स कराए जाते हैं। कलर ब्लाइंडनेस को रंग बोध की असक्षमता कहते हैं। रंग बोध से ग्रसित लोग सब कुछ साफ़ साफ़ देख पाते हैं, उन्हें रंग भी दिखाई देते हैं, लेकिन कुछ रंगों में वो विभेद नहीं कर पाते हैं। वर्णतः की समस्या जन्म से ही हो सकती है, बाद में भी विकसित हो सकती है ये समस्या। और आसान भाषा में समझें तो जब आँखें सामान्य रूप से रंगों को नहीं देख पाती हैं तो उसे वर्णता कहते हैं या कलर ब्लाइंडनेस कहा जाता है। इसे कलर डेफिशिएंसी की संज्ञा भी दी गई है और इस समस्या से ग्रसित किसी महिला या पुरुष को सामान्यतः हरे और लाल, कभी-कभी नीले रंग में अंतर समझ नहीं आता है। इधर the society for democratic rights New Delhi और George Town University Law Centre Washington DC ने दूसरा तुलनात्मक संवैधानिक कानून वार्तालाप श्रृंखला वेबिनार दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्रों के सर्वोच्च न्यायालयों के तुलनात्मक दृष्टिकोण का आयोजन किया। जॉर्ज टाउन law के 150 साल के समारोह के मौके पर शुरू की गई वेबिनार श्रृंखला George Town Law University Washington DC और सोसाइटी फॉर डेमोक्रेटिक राइट्स नई दिल्ली के बीच एक सहयोगी पहल है। वेबिनार में कानून के क्षेत्र में जाने माने मेहमान थे, वो थे प्रधान न्यायाधीश एन वी रमन्ना, संयुक्त राज्य अमेरिका के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति एटीफन बेरेयर। इस कार्यक्रम का संचालन George Town University Law Centre के डीन और कार्यकारी उपाध्यक्ष विलियम एम ट्रोनर ने किया। कार्यक्रम के दौरान मॉडरेटर ने CJI रमन्ना से विभिन्न मुद्दों पर उनकी राय पूछी।
संवैधानिक कानून वार्तालाप श्रृंखला वेबिनार में CJI रमन्ना ने अपने साथी प्रतिभागियों के साथ मिलकर बेबाकी से अपनी राय रखी और भारत के कानून और संविधान पर टिप्पणियाँ की। CJI ने कहा कि ये बताते हुए खुशी हो रही है कि उनके कॉलेजियम के सदस्यों का दृष्टिकोण बहुत प्रगतिशील है। हाल की नियुक्तियों में उन्होंने नौ अलग अलग राज्यों के न्यायाधीशों का चयन किया। उनमें से तीन महिलाएँ थीं। उन्होंने न्यायपालिका में समावेशिता पर भी ज़ोर दिया।
India is known as the world's largest democracy. We have one of the largest judicial networks in the world.
The first woman judge was appointed in the Supreme Court after nearly 40 years. We now have four women judges. This is the highest number so far. I know it is not enough. I expect more. I'm happy that the recent appointments and recommendations have generated a lot of discussion about the inclusivity.
CJI रमन्ना ने गर्भपात के कानून पर भी अपनी राय रखी और कहा कि भारतीय कानून महिला के शरीर के हक को, अजन्मे बच्चे के हक को बैलेंस करता है।
In India, there are regulations uh, are there to stop uh, acts of female uh, uh, feticide. And uh, apart from that, at last it is a balancing act of right to life of a child versus right of the mother. Autonomy of the body of a female uh, is uh, important. Uh, this issue which I want to clarify because uh, uh, I, I think uh, I not responded uh, that issue at that time.
CJI रमन्ना अगस्त में पैंसठ साल के हो जाएँगे। ये भले ही रिटायरमेंट की उम्र है, लेकिन CJI ने कहा कि वो पब्लिक लाइफ में रहना चाहेंगे।
I hope I will find the right avenue to invest my energy for the sake of people. One thing I can say for certain is that uh, retirement from the judiciary does not mean that I will retire from public life.
America के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश ब्रेयर ने कहा कि संघीय न्यायाधीश की नियुक्ति एक राजनीतिक प्रक्रिया है, लेकिन कम से कम अब एक योग्य व्यक्ति को नियुक्त करना राजनीतिक हित में है।
I really love the statement of uh, Justice Breyer. Job of the judge is not political. It's a wonderful statement. I am very happy to hear from uh, Mr. Breyer about that statement. Once we are uh, taken oath on the Constitution, once we start working on as a judge, I think politics is no more relevant. It is the Constitution which guides us. This is the principle I think anywhere.
CJI ने कहा कि केशवानंद भारती फैसला कार्यपालिका, विधायिका के साथ साथ न्यायपालिका की सीमाओं को निर्धारित करता है। बुनियादी संरचना का सिद्धांत पेश किया गया था और उसके बाद हम निर्णय के तर्क और तर्क का पालन कर रहे हैं। Bureau report, APN.
Supreme court ने भारत में गोद लेने की प्रक्रिया को सरल बनाने की मांग वाली की याचिका पर नोटिस जारी किया। जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ और जस्टिस सूर्यकांत की बेंच के समक्ष इस मामले को सूचीबद्ध किया गया। मामले को जब सुनवाई के लिए बुलाया गया तो डॉक्टर पीयूष सक्सेना ने Supreme Court के समक्ष प्रस्तुत किया कि उन्होंने महिला एवं बाल विकास मंत्रालय को गोद लेने के मानदंडों में ढील देने के लिए एक आवेदन प्रस्तुत किया, जिस पर कार्रवाई नहीं की गई। उन्होंने प्रस्तुत किया, हमारे देश में तीन करोड़ अनाथ बच्चे हैं, जबकि हर साल 4000 बच्चों को गोद लिया जाता है। इसके अलावा बांझ दंपत्ति भी हैं जो बच्चा पाने के लिए बेताब हैं। माता पिता पर्याप्त शिक्षित नहीं हैं, इसलिए आयकर योजना के आधार पर योजना शुरू की जानी चाहिए जो 16 साल पहले जारी की गई थी। इस संबंध में मंत्रालय ने अधिसूचना जारी की कि संभावित माता पिता को कुछ उदारता दी गई है। डॉक्टर सक्सेना ने यह भी तर्क दिया कि गोद लेने के बाद से एक विसंगति है जो हिंदू दत्तक और रखरखाव अधिनियम 1956 द्वारा शासित है। इससे कानून और न्याय मंत्रालय द्वारा प्रशासित किया गया है, जबकि अनाथों के पहलू को महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा निपटाया गया। याचिकाकर्ता ने प्रस्तुत किया, हर चीज में जोखिम और लाभ होते हैं। एक गरीब व्यक्ति के तीन बच्चे हैं और जब उसकी पत्नी चौथे बच्चे के साथ गर्भवती है तो पति ने अपने भाई से उसकी डिलीवरी के लिए भुगतान करके बच्चे को गोद लेने के लिए कहा। सीडब्ल्यूसी ने पूरे मामले को दर्ज किया और फिर उसके भाई के खिलाफ आपराधिक मामला दर्ज किया। क्या भाई ने कुछ गलत किया था? जस्टिस चंद्रचूड़ ने टिप्पणी की, ठीक है, आपने अपनी बात रख दी है और हमने नोटिस जारी कर दिया है। दिल्ली उच्च न्यायालय ने ट्रांसजेंडर व्यक्ति को घोषित सेक्स के साथ पासपोर्ट जारी करने के लिए लिंग पुनर्मूल्यांकन सर्जरी का प्रमाण पत्र पेश करने की आवश्यकता वाले पासपोर्ट नियम को प्रथम दृष्टया जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के मौलिक अधिकार का उल्लंघन बताया है। अदालत ने कहा है कि अधिकारी किसी को इस तरह के ऑपरेशन से गुजरने के लिए मजबूर नहीं कर सकते। कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश विपिन सांघी और न्यायमूर्ति नवीन चावला की पीठ ने उच्च न्यायालय में कहा कि ये नियम प्रथम दृष्टया सर्वोच्च न्यायालय के उस फैसले के खिलाफ है जिसके कारण ट्रांसजेंडर लोगों को थर्ड जेंडर के रूप में मान्यता मिली है। पीठ को केंद्र के वकील को एक सप्ताह के भीतर संबंधित अथॉरिटी से इस मुद्दे पर निर्देश लेकर जवाब दाखिल करने को कहा है। अदालत ने मामले की सुनवाई 22 अप्रैल तक की है। पीठ ने केंद्र से कहा, आपको अपना नियम बदलना चाहिए। आप कौन होते हैं जो कहते हैं कि सर्जरी का प्रमाण पत्र प्राप्त करें? शीर्ष अदालत के नालसा फैसले का जिक्र करते हुए पीठ ने कहा, उस फैसले के अनुसार ट्रांसजेंडरों को अपने स्वयं के पहचान वाले लिंग का फैसला करने का अधिकार है और उस अधिकार को बरकरार रखा गया है। पीठ एक ट्रांसजेंडर व्यक्ति की याचिका पर सुनवाई कर रही है जो अधिकारियों द्वारा नाम और लिंग में बदलाव के साथ ट्रांसपोर्ट जारी न करने से चिंतित था। याचिकाकर्ता को बदले हुए नाम और लिंग के तहत आधार कार्ड, पैन कार्ड और मतदाता पहचान पत्र जारी किया गया है, लेकिन पासपोर्ट नहीं। याचिकाकर्ता ने पहले ही बैंकॉक में एक विश्वसनीय डॉक्टर से फेशियल फेमिनाइजेशन सर्जरी करवाई है। वो बैंकॉक में उसी डॉक्टर से अपनी बाकी की लिंग पुनर्मूल्यांकन प्रक्रियाओं सर्जरी से गुजरना चाहती है। वर्तमान में याचिकाकर्ता के पास पासपोर्ट नहीं है और भविष्य की सर्जरी के लिए कहीं भी यात्रा करने में असमर्थ है।
बॉम्बे high court ने निजी क्षेत्र में यौन उत्पीड़न रोकथाम अधिनियम के तहत बनाई जाने वाली आंतरिक शिकायत समितियों के सदस्यों के सामने आने वाली चुनौतियों पर चिंता जताते हुए एक जनहित याचिका पर सुनवाई करने से इनकार कर दिया। साथ ही अदालत ने अपनी तुलना महाभारत से भीष्म पितामह से करते हुए कहा कि वो हर जगह अपनी शक्तियाँ इस्तेमाल नहीं कर सकते। High court ने ये टिप्पणी उस याचिका को खारिज करते हुए की, जिसमें निजी कंपनियों की ओर से वर्क प्लेस में यौन उत्पीड़न निदेशक निषेध अधिनियम के तहत बनाई जाने वाली आंतरिक शिकायत समिति के सदस्यों को सरकारी कार्यकारी के तहत मानने और उन्हें कुछ सुरक्षा देने का अनुरोध किया गया था। अब मुख्य न्यायाधीश दीपांकर दत्ता की अगुवाई वाली पीठ ने याचिकाकर्ता को राहत के लिए सर्वोच्च न्यायालय या सक्षम प्राधिकारी से संपर्क करने को कहा। ये जनहित याचिका मुंबई के रहने वाले एक शख्स द्वारा दायर की गई थी, जो एक कॉरपोरेट फर्म में काम करता था। उसने करीब ढाई साल तक फर्म की यौन उत्पीड़न रोकथाम समिति का नेतृत्व किया था। वहीं मामले में याचिकाकर्ता की तरफ से पेश हुई वकील और सामाजिक कार्यकर्ता आभा सिंह का कहना था कि निजी क्षेत्र में ऐसी समितियों के सदस्य को कोई सुरक्षा प्रदान नहीं की जाती। मामले में मौखिक टिप्पणी देते हुए मुख्य न्यायाधीश दीपांकर दत्ता ने कहा कि आपने महाभारत के बारे में देखा या सुना होगा, उसमें भीष्म पितामह के पास कई शक्तियां थी, लेकिन जब द्रौपदी का चीरहरण हुआ तो वो अपनी शक्तियों का इस्तेमाल नहीं कर सके थे। हम भी भीष्म पितामह की तरह हैं, हर जगह अपनी शक्तियों का इस्तेमाल नहीं कर सकते, हम भी किसी अधीनस्थ हैं। और इस मामले में याचिकाकर्ता की ओर से पेश वकील आभा सिंह ने याचिका वापस ले ली और कहा कि वो Supreme Court या फिर अन्य सक्षम अथॉरिटी के पास जाएंगी। चलिए इसी के साथ कोर्ट्स राउंडअप में फिलहाल के लिए इतना ही। नमस्कार।
India Legal presents Courts Roundup.